नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Dharma Sanmarg. कई बार दुर्भाग्य पीछा ही नहीं छोड़ता। आप लाख प्रयास कर लो पर खुशियां लगती है जैसे हमसे रूठ गई है। तब एक छोटा सा प्रयोग जो लौंग और पान के पत्ते से किए जाते हैं। वैसे ये प्रयोग आप किसी भी मंगलवार या शनिवार के दिन कर सकते हैं। तो इस प्रयोग को करने के लिए आप बस ये समझ लें कि आपको चाहिए होगा बहता हुआ पानी। याद रखिए, बहता हुआ पानी, क्योंकि इस प्रयोग को सिर्फ यहीं पर किया जा सकता है, इसलिए आप पहले से ही वो जगह ढूंढ के रखें जहाँ पर साफ निर्मल जल बहता हो। नदी वगैरह झरने के पास भी आप कर सकते हैं। क्योंकि देखिए, जब व्यक्ति हार जाता है, जब चारों तरफ से निराशा मिलती है, जब लगता है कि दुर्भाग्य पीछा न छोड़ रहा हो, तब एकदम से आप हारने लगते हैं। आप मुश्किल की घड़ी में यहाँ तक कि अपने भी करीबी भी साथ छोड़ देते हैं, अच्छे अच्छे दोस्त भी साथ छोड़ देते हैं, क्योंकि तब उनको लगता है कि यहाँ पर अब सिर्फ देना पड़ेगा, यहाँ से हमें कुछ प्राप्त नहीं होगा। तो ऐसे में मनोबल भी व्यक्ति का गिर जाता है। कई बार क्या होता है, आप जॉब तो करते हैं ना, आपका प्रमोशन हो रहा है, आपके बच्चे का विवाह तय नहीं हो पा रहा, अपना मकान नहीं बन पा रहा, घर में लंबे समय से शुभ और मांगलिक कार्य नहीं हो पा रहे, लोगों ने शायद आपके ऊपर तंत्र क्रियाएं कर दिया है। कभी कभी ऐसा सच में होता है। तो इन तमाम समस्याओं से बचने के लिए आप एक सुंदर सा पान का पत्ता ले आइए। सुंदर सा हमने इसलिए कहा क्योंकि कटा फटा हुआ, पीलापन लिया हुआ मत लीजिएगा, छोटा बड़ा मायने नहीं रखता, लेकिन एक एकदम से ग्रीन कलर का साबुत पान का पत्ता ले आए। और आपको चाहिए होगा दो साबुत लौंग। लौंग बिल्कुल साबुत होगा, टूटा फूटा हुआ ना हो, इस बात का ध्यान रखिएगा। अब इन सभी चीज़ों को लेकर बहते हुए जल के पास पहुंच जाएं। आप महिला हैं, आप पुरुष हैं, कोई भी ये प्रयोग कर सकता है। अब पान के पत्ते को दोनों हथेली के ऊपर उल्टा रखें। उल्टा यानी जो चिकना हिस्सा है वो नीचे होगा, जो रूखा हिस्सा है वो ऊपर की तरफ होगा। इसके बाद रूखे वाले हिस्से पर दो लौंग रख दें और दोनों हथेली में रख कर आप भगवान से मन ही मन जो भी आपकी मुश्किलें हैं, समस्या है, धन की, संतान की, नौकरी की, व्यवसाय की, तमाम समस्याओं को कह दें। दोनों हाथों के सहारे आप बहते हुए जल में उसको प्रवाहित कर दें, जल में छोड़ दें और फिर बोलें कि हे मेरे दुर्भाग्य, मैं आपको यहीं छोड़े जा रहा हूँ, कृपा करके आप मेरा पीछा न करना। और इसके बाद बिना पीछे मुड़े आप घर चले आए। याद रखिए, बिना पीछे मुड़े आपको घर आना है और पीछे मुड़कर तो बिल्कुल भी नहीं देखिएगा, चाहे कोई भी कितना भी आवाज़ दे, क्योंकि अगर आप पीछे मुड़कर देख लेते हैं तो टोटका काम नहीं करेगा। और ये प्रयोग सिर्फ एक ही बार करना है। अगर आपको लगे एक बार में फ़ायदा नहीं है तो तीन बार आप कर सकते हैं, पर एक ही बार में फ़ायदा हो जाएगा। करके देखें और फिर कमेंट कीजिएगा। हर हर महादेव। धन्यवाद।